एक ढक्कन से होगी पूरी घर की रसोई। नमस्कार दोस्तों, हेलो दोस्तों, कैसे सब लोग? I hope सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों चलिए देख लेते हैं आज के हमारे फटाफट वाले बहुत ही यूजफुल टिप्स है जिसको आप करते ही आपकी फ़ायदा मिलेगी। तो चलिए बढ़ते हैं बढ़ते हैं हमारे यूजफुल वीडियो में। कैसा कैसा लगा या यहाँ पे यूजफुल वीडियो प्लीज़ कमेंट में बताइए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे यूजफुल वीडियो में। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ नाम शेयर कर ली, प्लीज़ कमेंट में बताइए ताकि मुझे पता पता चले मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँच रही है, कौन कौन यहाँ पे हेल्पफुल हो रहे हैं। घर पे कुछ भी चीज़ होती है तो इसको बिल्कुल मत फेंकिए, सारी चीज़ों की कुछ कुछ गुण होते हैं और वो बेनिफिट हमें ज़रूर मिलता है, लेकिन हमें उस चीज़ को फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो बढ़ते हमारे पहले वाला टिप्स देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक बॉटल को लेकर है। यहाँ पे देखिए यह एक बॉटल है, तो ये हाफ लीटर की बॉटल है, इतना पतला है, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, इसका ढक्कन निकाल देती हूँ। निकालने के बाद इस बॉटल के ऊपर हम क्या करेंगे, चाकू थोड़े लेंगे, गरम करने ज़रूरत नहीं है। बीच में से क्या करेंगे, एक छेद करेंगे बॉटल में। तो छेद करने के बाद इस तरह से कटिंग भी करेंगे। देखो एक दो मैंने बनाया, पूरे चारों तरफ हमें कर देनी है, तीन और यहाँ पे चार। इसी तरह से हम क्या करेंगे, बॉटल के ढक्कन में इस तरह से छेद कर देंगे। तो देखिए दोस्तों ये छेद किस तरह से बना है। अब मैं उंगली घुसाती हूँ तो इस तरह से ये छेद दिख रही है। तो हम
तो हमारे ढक्कन की जो छेद है वो अच्छे से हो गया, तो हम इसको रख लेते हैं। रखने के बाद देखिए दोस्तों अब हम क्या करते हैं, मैंने एक प्लेट में देखिए पहले ले लिया था और ये उबले हुए आलू है और इसमें मैंने थोड़ा सा ये हरी मिर्च डाली है, बीन्स डाली है, कॉर्नफ्लोर डाली है और जो मसाला चाहे आप इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि होगी हमारी नमक, आ, हमारी ये थोड़ा सा जीरा और यहाँ पे हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, कुछ भी आप अकॉर्डिंग टू आपके टेस्ट की वाइज आप ले सकते हैं। तो मैंने देखिए उबले हुए आलू में ये सब मसाला डाल दी, कॉर्नफ्लोर भी थोड़ा डाल दी बाइंडिंग के लिए, और यहाँ पे एक गाजर भी हम ग्रेट करके इसके इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमारी ये चीज़ें बन गई और आलू की जो ये चीज़ें बहुत ही अच्छे से बन गई। अब जो हमने ये बॉटल के ढक्कन को हमने छेद किया था, उसी बॉटल के का बॉटल में क्या करेंगे, इसके अंदर ये जो आलू को हमने यहाँ पे अच्छे से किया है इस बॉटल के अंदर हम डाल देते हैं। तो इस तरह से धीरे धीरे करके बॉटल के अंदर सारे आलू हमने डाल दी और आगे से हम इस ढक्कन को लगा देते हैं। और इस बॉटल के अंदर सारे आलू मैंने डाल दिए और देखने के बाद हम अच्छे से समझ चुके होंगे मैं क्या कर रही हूँ। तो इस बॉटल तो बॉटल के अंदर डालने के बाद मैंने यहाँ पे कढ़ाई पे तेल गरम कर चुकी हूँ और यहाँ पे देखिए इस तरह से बॉटल को हम अच्छे से प्रेस करेंगे।
तो ये हमारी ये ढक्कन के जरिए ये हमारी स्नैक्स जैसे देखिए इस तरह से निकलेगी। तो थोड़ा थोड़ा करके हम तेल में डालेंगे और हाँ, जब भी करेंगे तेल हाई फ्लेम में होनी चाहिए। यहाँ पे करने के बाद हम तुरंत इसको उलट पुलट करेंगे और इसके बाद हम इसको निकाल देंगे। बस इतना ही काम है। एक अच्छी सी स्नैक्स हमें मिल गई। इससे बॉटल से हम कुछ भी अपने हिसाब से कुछ भी डिजाइन की बना सकते हैं। आप सर्कल में बना सकते हैं, राउंड शेप में बना सकते हैं, इस तरह से आधे आधे टुकड़े में भी बना सकते हैं। और हाँ, हमारी फ्लेम ही जो है हाई फ्लेम में रहनी चाहिए ताकि आलू तो उबला हुआ है तो ये ज़्यादा अच्छे से क्रिस्पी बन जाए। फिर इसको पलट लीजिए। तो देखिए इस तरह से धीरे धीरे करके आप करेंगे तो यहाँ पे मैंने काफ़ी हद तक निकाल दी है और ये एंड का पार्ट है। तो इस तरह से देखिए हमारे जो उबले हुए आलू से इतनी सुंदर वाली स्नैक्स बन सकती है और वो भी एक बॉटल से। आप अपने हिसाब से कुछ भी शेप दे सकते हैं। एक छोटा सा यूनिक आइडिया है, एक बार जरूर ट्राई कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले यूजफुल टिप्स की तरफ। हमारे पत्ते को लेकर है, करी पत्ते को लेकर है। जब भी करी पत्ता देखिए जब हमें ज़्यादा मात्रा में मिल जाती है तो हमें इसका मिसयूज नहीं करनी चाहिए, इसकी यूज़ करनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, पत्ते को गंठल से निकाल देंगे और यहाँ पे एक बड़े वाले बर्तन में मैंने यहाँ पे सारे पत्ते को एक जगह कलेक्ट कर रही हूँ। तो करने के बाद हम क्या करेंगे, कितने सारे यहाँ पे हमारी करी पत्ता मिल गए। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से एक जुगाड़ लगाएंगे ताकि हमारी करी पत्ता कभी खराब ना हो। यहाँ पे तवा बिठाएंगे, तवा में देखिए लो फ्लेम पे हमारी तवा बिठाएंगे और ये तवा अच्छे से गर्म होनी चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा बड़ा वाला तवा लेंगे और कढ़ाई मत लीजिए, तवा लीजिए। तवे से क्या होगा, हम पत्ते को अच्छे से फैला देंगे। कढ़ाई में लेंगे तो पत्ता एक ही जगह रह जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हम फ्लेम लो है और तवा में पत्ते को हमने स्प्रेड कर दी और हाथ से उलट पुलट करेंगे और धीरे धीरे देखिए ये पत्ते क्रिस्पी होते होते धीरे धीरे हो जाएंगे। और ये अच्छे से तवा में आप फ्राई करने के बाद ये सारे जो पत्ते हैं क्रिस्पी बन जाएंगे। आपको इस तरह से हाथ में लेके थोड़ा इसको मरोड़ देना है। जब ये देखिए टूट जाए तो पता चले कि ये देखिए इस तरह से क्रिस्पी हो चुका है। अब कोई बात नहीं, हम इसको निकाल देते हैं नीचे। आप इसको एक कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। करी पत्ते का आप क्या करेंगे कि आप स्टोर करेंगे तो जब भी आपको चाहिए होगा उसी से आप यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, रेगुलर अपनी खाने में करी पत्ता का ज़रूर यूज़ कीजिए, आपकी बॉडी में आयरन की क्या कमी नहीं होगी इस तरह से। तो देखिए करी पत्ते में कितने कितनी सुंदर चीज़ें हैं, कितनी ताकत है और ब्लड करने में करी पत्ता बहुत ही हेल्प करता है। तो खाने में ज़रूर करी पत्ता डाइट में शामिल कीजिए, डब्बे में रख लीजिए, भागने की कहीं ज़रूरत नहीं है, करी पत्ते की ज़रूरत है तो इस तरह से आप थोड़ा सा डाल के अपने खाना बना सकते हैं। बहुत ही यूनिक सा आइडिया है, एक बार कीजिए, आपकी करी पत्ते की टेंशन खत्म हो जाएगी इस तरह से। तो चलिए बढ़ते हैं अगले यूजफुल टिप्स की तरफ। अगला टिप्स तो बहुत ही हेल्पफुल है, एक मग को लेकर। देखिए दोस्तों, कुछ भी होता है ना, प्लास्टिक का बाल्टी हो गया, मग हो गया, कोई प्लास्टिक की कंटेनर हो गई, कुछ भी हो गई, तो जब भी हमारे घर पे वो चीज़ें थोड़ा बहुत पुरानी हो जाती है, कभी कभी चीज़ें हमारी क्या होती है पता है, टूट जाती है। तो पुरानी हो तभी भी टूटती है, नया वाला लाए तभी भी टूटती है। तो हम क्या करेंगे, तुरंत ये टूट गया है तो हम इसको कैसे उसी वक्त इसको निपटा सकते हैं, इसका काम कर सकते हैं। तो देखिए जिस जगह पे टूटा हुआ है उसको क्या करेंगे, अच्छे से इसको कपड़े से आप पोंछ लीजिए। पोंछने के बाद नेल पॉलिश इसके ऊपर लगा लीजिए। देखिए इस तरह से जो कटिंग चीज़ें हैं, जहाँ पे हमारी मग टूट गई है उसी जगह पे नेल पॉलिश लगा लीजिए। और वो नेल पॉलिश देखिए एक बार नहीं, पहला कोटिंग, फिर उसके बाद दूसरा कोटिंग, फिर उसके बाद तीसरा कोटिंग, बस इतना ही, दो तीन कोटिंग आप दे दीजिए। देखेंगे आपकी ये मग बिल्कुल भी ठीक हो जाएगी और इसमें पानी की लीकेज बिल्कुल भी नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए हमने लगा ली है, थोड़ा सुखा देंगे, अच्छे से सूख जाए तब आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तुरंत लगा के बिल्कुल यूज मत कीजिए।
इसी तरह से आप अपने प्लास्टिक
सामान को इस तरह से बचा सकते हैं और तुरंत आप इसका काम भी कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले हमारे यूजफुल टिप्स में। अगला टिप्स तो बहुत ही यूजफुल है, आटे को लेकर है दोस्तों। जब भी हम रोटी वगैरह बनाते हैं तो सिंपली हम आटा में क्या करते हैं, पानी, नमक और तेल डालते हैं और आटा गूंथते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपली वही काम कर रही हूँ और ये यहाँ पे थोड़ा पानी डाल के आटा गूंथ रही हूँ। मेरा आटा गूंथना ऑलमोस्ट हो गया है। तो इस तरह से देखिए हम क्या करेंगे, इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने करते हैं और करने के बाद हम क्या करेंगे, लंबाई में कर लेंगे।
हम इसको अलग
तो जितना आटा है आप इसको थोड़ा थोड़ा करके कीजिए। तो देखिए इस तरह से हमने लंबाई में एक सर्कल जैसे बना लिया, जैसे सिलेंडर जैसे। फिर उसके बाद हम एक चाकू लेते हैं और हमने लंबाई में जो आटे को रखा है अपने हिसाब से इसको कट मार्क लगाते हैं। आपको जितनी कट मार्क लगानी है आप लगा सकते हैं अपने हिसाब से। तो मुझे यहाँ पे इतनी ही कट मार्क चाहिए, तो हमने कट मार्क लगा के इस तरह से ये आटा ले आते हैं और हाथ में अच्छे से गोला बनाते हैं। तो देखिए इस तरह से कहीं पे ज़्यादा कम ना होगा और यहाँ पे एक ही टाइम पे बन जाएगी। तो इसी तरह से हम क्या करेंगे, हमारी रोटी बनाने के टाइम ये टेक्निक बहुत ही अच्छा करता है और ये आपको ज़्यादा बड़ी रोटी ज़्यादा छोटी रोटी नहीं मिलेगा। तो इस तरह से मैंने सारे लोई बना ली। तो देखिए इस तरह से आप अपने आटे को इस तरह से कट मार्क लगा के लोई बना के रख सकते हैं। तो यहाँ पे फिर मैं इसको सजा देती हूँ। हमें क्या करनी है, देखिए लोई पहले बनानी बहुत ही ज़रूरी होती है, लेकिन वहीं पे गड़बड़ हो जाती है।
तो मेरे पास कुछ
रैपर थे, देखिए यहाँ पे पॉलीथीन जैसा है, पॉलीथीन तो नहीं है, इस तरह से रैपर है। इसको मैं क्या करती हूँ, इसको समान करके साइज करके मैं कट मार्क पहले लगाती हूँ और लगाने के बाद थोड़ा बड़ा बड़ा कट मार्क मैं यहाँ पे लगाऊंगी। इसको मैं काट लेती हूँ। मुझे इस तरह की रैपर कम से कम पाँच ये छः नहीं तो आठ इस तरह से चाहिए है। और जब भी, भी आप भी करेंगे तो आपको भी इसी हिसाब से ज़रूरी होगी। तो देखिए इस तरह से मैंने बहुत सारे पॉलीथीन जो बैग है इसको काट ली। जो बड़ा वाला, बहुत ही बड़ा वाला एक रैपर था उसको काट के अच्छे से पोंछ लेते हैं। इसको धोइए मत, पानी मत लगाइए। होने के बाद देखिए बहुत ही यूज है और बहुत ही सिंपल है, जैसे आपको काम की झंझट नहीं लगेगी। तेल लेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा तेल हम क्या करेंगे इस रैपर के ऊपर यानी कि पॉलीथीन के ऊपर इस तरह से हम ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। अगर आपके पास कोई भी फैसिलिटीज नहीं है तो आप इस तरह से रोटी बना सकते हैं। तो इस तरह से लोई के मैंने ला के रख दी और इसके बाद देखिए और एक परत मैंने पॉलीथीन रैपर मैंने डाल दिया और इसके बाद फिर से हम थोड़ा ऑयल लगाते हैं। ऑयल अगर आप नहीं लगाएंगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, उठेगा भी नहीं और चिपक के रह जाएगी। इस तरह से हम हमने देखिए आटे की लोई का हमने यहाँ पे रख लिए। आप चाहे तो इसको आप हाथ में भी बना सकते हैं, कुछ भी तरीका हो तो बन जाती है। तो हम क्या करेंगे, आप एक काम कीजिए, आप क्या करेंगे हाथ में इस तरह से फैला सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो एक आप इस तरह से थाली ले सकते हैं। देखिए ये बॉर्डर वाली थाली है, इस बॉर्डर का देखिए इस तरह से पकड़ के हाथ प्रेस करके थोड़ा थोड़ा करके प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये धीरे धीरे गोल हो जाएगी, ठीक है। लेकिन पूरा गोल नहीं होगा ये। तो यहाँ पे मैंने दो तरीका मैंने कर दिया और थर्ड वाली तरीका सबसे अच्छा है, आप बेलन चला लीजिए। देखिए दोस्तों कुछ भी हो हमें हमारी काम होनी चाहिए। तो इस तरह से जब मैंने बेलन चलाया तो काफ़ी हद तक मेरी जो रोटी है वो ठीक हो गई। तो अभी इसको निकालने की दिक्कत है, हम पॉलीथीन में से कैसे इस यहाँ पे रोटी को कैसे निकालेंगे। जैसा भी हो रोटी बनाने का टेक्निक हर जगह काम करता है। और हाँ दोस्तों पूरा परफेक्ट नहीं होता है, लेकिन कुछ टेढ़ा मेढ़ा हो जाती है, लेकिन होती है, ये होती है तरीका। तो देखिए हमने एक रैपर डाल के अच्छे से हमने रोटी बेल लिया। तो यहाँ पे रोटी हमारी बन चुकी है। थोड़ा तेल लगानी बहुत ही ज़रूरी है। तो इसको हम तवा पे डाल देते हैं। तेल की जगह आप सूखे आटा बिल्कुल नहीं लगा सकते, क्योंकि मैंने ट्राई करके फेल हो चुकी हूँ मैं। सूखे आटा डालने से बिल्कुल नहीं उठता है। तो यहाँ पे हमने रोटी सेक ली। जैसे ही नॉर्मली रोटी आप लोग खाते हैं उसी तरह से ये रोटी बनती है। और हाँ यहाँ पे बेलने की तो यहाँ पे टेक्निक है, बस उतना ही काम है। तो I hope आज की वीडियो आप लोग को पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए मिलते हैं कल के यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye. एक बार इस तरीके से कीजिए, रोटी तो बनेगा, पूरा गोल नहीं होगा तो बनेगा जरूर।